हेलो फ्रेंड वेलकम टू आओ न्यू वीडियो तो कैसे हो आप लोग तो भाई आज है संडे का दिन और गनपती सेलिब्रेशन में सिब दो दिन रह गए गनपती अपपा के स्थापना में तो यार हमारी तैयारी अभी कुछ भी चालू रही हुई है अभी देखो मैं आया भ बुवाजी आएंगी फिर उनकी बेटी आएगी तो सब को गिफ्ट और एस सब साड़ी देने के लिए तो वो सब रखा हुआ है तो चलो निकालते हैं कुछ समान डेकोरेशन का और आगे का चलो बेड उठाते और आपको दिखाते हैं उसमें से समान निकालते हैं तो भाई कर भी लिए इसमें फूजा की फाली तो आई लोग ऑंक विजा पूजा की फाली जो हर बार पूजा कारके पिर रखाला जाता है हमाई सकना है ड स्योट शैंसे हुषपन हैं एक चाहद सही हुषपी स्योजन तो भारी को स्योपन के जहűष़िछ में यह कि गया है जोन के गदार जादर बसकती है बसकती हैieß तो भाई देखो यहां पर जो मुझे जिफट रगए मिलता है इसा अंदर आ जाता है और यहां पर पढ़ते रखे हैं और मेरा ब्लेजर जो है उसके अंदर रखा हुआ है यह बहुत बड़ा सा यह इसा दो और है उस साईड़ भी है जिये देखो से जो बेड़ में से सामान निकलना था निकल चुका है और मैंने थोड़ा बहु डेकोरेशन का सामान भी लेके आया है वो डेकोरेशन करने के लिए तो आज देखो यार मेरे बियर्ड जो है एकदम बड़े-बड़े हो गया है तो पहले इसको क्लीन कर लेता हूँ अपने ट् करना पड़ेगा तो मैं आपको बताता हूँ क्या सोच रहा हूँ जो अपना टेबल है मुझे इसके उपर ही अपना जो है गनपती जो स्थापित करना है तो यहां पर मैंने सोचा है कि मेरे पास जो लाश्ट टाइम की लकडियां है उसको एक फ्रेम की तरह बना कर और यहा कितना इसमें खील लगाऊ या कुछ करूँ तो मैंने क्या सोचा है कि मैं यहां पर एक फ्रेम लगाऊंगा जो स्कॉयर में होगा आयद जी से बोलते हैं उस आकार में लंबे से तो फिर उसके बाद मुझे वहां पर लाइटिंग के लिए भी जगह मिल जाएगा और अपना स्पीकर तो हाई ही एक ओर्णर पर फिर रादा कृष्णा को भी अंदर ले लेंगे उसके अंदर देखते हैं पहले कितना बड़ा बनता है तो सबसे पहले मुझे जो फ्रेम बनाऊंगा उस फ्रेम के उपर गोल्डन फॉइल जो है मतलब अपना गिफ्ट पेपर होता है न इसको उसके उपर रैप करना पड़ेगा तो चलो स्टार्ट करते हैं क्योंकि सबसे अधा टाइम उसी में लगने वाला है और बाकि एक बार फ्रेम बन गया आना तो फिर उसके बाद अपने पास जगई जगई है तो फ्रेम बनाने में ही ज़्यादा टाइम लगए यह फ् सारी लकडियां तो इसमें आप देख रहो हो जैसे कि चार बड़ी-बड़ी हैं, तो चार उससे छोटी और चार उससे भी छोटी तो आप अन्डाजा लगा सकते हो, चार जो है लंबे लंबे इतना लंबा बनेगा मतला अपना जो स्कॉयर रहेगा इतना लंबा बनेगा और सामने से इतना चोड़ा और साइड से इतना छोटा तो मेरे इसाब से इतना इनफ होगा क्योंकि गनपती बपा के साइच के हिसाब से तो मुझे देखना पड़ेगा पर श्टार्ट तो करते हैं पहले इसके उपर रैपिंग करना तो इसमें लाज टाइम मैंने किया हुआ था तो यह जो कील है यह मुझे निकालने पड़ेगी ट्राइ करके एक बार खील निकल जाए तो फिर आगे की जो रैपिंग है करूँगा नहीं तो फिर कील को ऐसे ही सा ऐसा Round करके देख लेते कितना जाने वाला है ठीक है फिर उसी Size के हिसाप से बहुत सारा ऐसे ऐसे पे Line Line से Cut कर लेते हैं क्योंकि एक बार में ऐसे लगाके फिर SELLO TIP लगा तो जाढ़ा Time चला जाएगा तो हम लोग क्या करते है कि पहले इसको देख लेते कितना चौड़ा च काटने के लिए कि कितना इसमें जाता है तो चलो कट करते हैं और फिर दिखाता हो आपको तो भाई अपने को इतना बड़ा जो है वो पट्टी चाहिए होगा तो मैं क्या करता हूँ कि इसके उपर रखके ऐसे लंबा लंबा जो है उसे कट कर लेता हो और सेम समलीजे कि इतना चौड़ा भी चाहिए रहेगा आपने को जो ऐसे लंबाई में भी निकल सकता है तो क्या करता हो बहुत सारे इसको पट्टी को कट करके फिर आपसे मिलता हो भाई डेकोरेशन करते करते मैं यहाँ पे नीचे आ गया थोड़ा क्योंकि गूप गया था डेकोरेशन करते करते तो यहाँ पे जो नीचे अपना मंड़ता हो भी बनके रेडी हो चुका है तो रुको मैं दिखाता हो आपको देखो भाई गजब का में डेकोरेशन हो चुका है इसमें कुछ करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि यहाँ पे मौनिया बैठा हुआ है तो सब समाल लेगा तो यहाँ पर बहुत अच्छे से बन गया है पीछे तो यहाँ पर मीड़ा ऑफ दे सेंटर वहीं पर गनपती जी बैढ़ जाएंगे तो हमें सिर्प नीचे लाइटिंग वगरे करना है और बाके यह पूरा मंडब ही जो है वह बनके तयार है उपर पत्रा अगरे भी रख दिया है तो बारिस का कोई दिक्कत नहीं रहेगा और लाइट का कनेक्शन बगलवाले मंदिर से ही ले लिया जाएगा सीधा कोई टेंशन नहीं अभी परसो मतलब हाँ परसो ही आएगी गनकती तो लेने जाएंगे हम लोग सब लोग तो फिलहाल एह काम हो चलो यार अभी मैं वापस घर पे जातो और सबसे पहले डेकोरेशन का काम जो आधा दूरा चोड़ा अभी कुछ भी नहीं हुआ है तो चलो उसको सही से बनाते हैं तो भाई देखो यहां पर मैंने सारे जो इतने पतले-पतले हैं यहने श्ट्रिप वाइस मैंने कट कर लि तो बाइ देखो यहां पर मम्मी भी लगी हुई है तो हम लोग ने इतने सारे जो डंडिया थी उनको कर लिए कि अगे इतनी सारी अधाय कर लिए और इतनी सारी बची हुई है तो अभी हम लोग इसको कर रहे हैं यह जाएगा 10-15 तो श्टीकर इतने हैं सब काट कटके रख यहां पर अपने जितनी वे श्टिक थी सबको हमने अच्छे से गोल्डन कलर से रैप कर दिया है अब इसको साम को देखते हैं क्योंकि आज विश्वकर्मा पुझा है तो सारी हार्डवेर के दुकाने बंद है तो मुझे ध्यान नहीं था वाना मैं कील वगरे जो था वो पहल मिल गई तो फिर इसको पुरा फ्रेम बना कर आज रख देंगे और इसके पीछे मेरा ऐसा प्लान है कि पीछे थर्मा कोल लगा के एक दिवाल जैसी तैयार करेंगे और उसके उपर लाइटिंग का कुछ डेकोरेशन करेंगे तो फिलाल चलो अभी साम को जाके देखते हैं और इसको जो में कान था ही हो गया क्योंकि इसमें जाला टाइम जाता है रैपिन करने में अब बॉक्स बना के और उसको बनाने में जाला टाइम नहीं जाएगा फिर भी दो तीन गंटे तो चले जाएंगे उसको थर्मा कोल को लगा के और फिर रख के देखेंगे उस पे कि कुछ हुआ नहीं है तो अभी इसका फिनिशिंग बाकी है तो इसको देखता हूं क्या कर सकते हैं तो इसको बांधना पड़ेगा नहीं तो यह कहीं गिर ना जाए अभी हम लोग एक काम करते हैं कि जितना भी पूजा का सामान एसब है वो आज ही जाके ले लेते हैं क्योंकि कल का फिर दिन में टाइम नहीं बचेगा और कुछ डेकोरेशन का भी सामान हम लोग को लेना है वो भी ले लेते हैं क्योंकि फिर कल पता नहीं मिले या ना मिले और यह मेंन बात है टाइम की, क्यों इकल उफिस का भी काम रहेगा और यह सब भी रहेगा तो सब शाथ में नहीं होने वाला है, तो फिलाल आधा काम सबसे मेन काम यही था, यह वाला हो गया है और अभी जाते हैं, हम लोग कूजा का सब सामान ले लेते हैं और सारी सीज जो अपना ज्यादा हुआ है आज हम लोग पहले जा रहे हैं अपने नियर बाई एक जगा पे वहां पर अगर सबसामान मिल गया तो बेटर है नहीं तो फिर दूसरे जगा जाएंगे बाई नहर में पानी भी खतम हो चुका है बाई देखो यहाँ पर सही हम लोगो सबसामान लेना है यह वाली दुकान से न्यू गोवर्धन पूजन समग्री चलो आओ पूरा समान ले लेते देखो यहाँ पर सबसामान लिया जाएगा वह पर सबसामान ले बहाँ यहाँ पर सबसामान ले बहाँ जी तो घूजन समय पूजा का समान लिया जा चुका है और चलो बिलिंग लोगरे करते हैं फिर यहाँ से निकलते हैं तो बाई यह देख लीजे दुकान और यहां पे ही आई यह लेने के लिए यह हमारे गर के पास है निलकंट के पास है ठीक है तो जो इस साइड रहते है वो सब लोग आके यहां पे ले सकते हैं एक ही जगह पे सब कुछ मिलने वाले सबको इस शॉप के ओनर है यह न्यू गो वर्धन करके शॉप है देख लिजए इनके था इनकी जो पॉलिथी ने उसके उपर भी लिखा हुआ है ठीक है तो दुकान देख लिजए दुकान में सब कुछ मिलेगा सब कुछ जुज़ा का सावान हम लोग ने ले लिया अब भी डेकोरेशन में थोड़ा चेंज हमनों सोचा है कि जो फ्रेम है वो फ्रेम के पीछे थर्मा कौल बिठाने के लिए ठीक है तो अब थर्मा कौल ले ने के लिए अभी दूसरे जग़ जाना पड़ेगा तो जाते यार थर् एक हम लोग घर सामान मतल Lal पर पूरा सामान लेके अगए जो पूझा का सामान्थ और इकोरियशन का सामान जो है और आ लेके आगये देखू कर देखू हां टे जगह जघर में घंगाशल शिड़क राए ब सिसु करें सा गोलू त्वार नाम का हो का नाम हो त्वार पहले बताओ जल्दी से यार यार बताओ बड़ा मस्ती खोर लड़का है दीदी आ गई अरे वापरे इसकी दीदी है तो यह सा समाना गया थर्मा कोल आ गया यह फ्रेम को थोड़ा मजबूत करना पड़ेगा तो बहुत सोचा लेकिन कुछ दूसरा जुगार निकलना पड़ेगा यह सब देखो एक चौकी भी लिया गया मदब पीड्hажи से बोलते उ हो रहेगा अब आकी कल मागना ने आवा है हाई हाई करहार तो किया को किया पाले बताओ आइगा इन Harvard समें अरय किया मैं है क्या इसके के लिए पना है कर रादे नहीं वह यह करो एकड़ कहा संद्स यह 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 क्या है यह क्या है धूक्व आपके औरा मीरम nails हैiscal है मजबूती से नहीं बना हूँ है कि खील, इसको मस्ती कर रहे है और यह हाप पे चड़ गया पीट के पीछे चुप रहा है तो उसको अच्छे से सेलो टेप से अच्छे से चिपका देते हैं और फिर थर्मकुल के उपर काम चालू करते हैं लाइटिंग निकाल के पहले देखते हैं कि थर्मकुल कितना उसके उपर आता है कहां गिरा रहा है एक कर रहा है अचालो याड पहले करते हैं इसको ज्वाइन कर लेते पहले कि इतना बड़ा मिला नहीं मुझे तो इसके उपर ऐसे पहले प्रेटाइन के लिए इसको सूपने के लिए राग देगा तो भाई देखो यह हमारा जो बैक्ग्राउंड में रहने वाला है थर्माकोल इसको हमने बना लिया है तो एक्षव में दो पार्ट में है अभी फिलाल इसको बाद में जॉइन कर दूँगा सेलो टेप से या फैविकोल से किसी से भी तो अभी के लिए ए और ए तो भाई पूरे दिन में बस इतना ही काम हुआ बस हम लोग समाल लेने चलेगा इसके लिए लेट हो गया और थर्माकोल लेना जरू पड़ेगा कल भी सुरानी का तीज भी है तो देखो सेव चवारी अभी से तो बोलिये कि आज दिन भर में जितना खा सकती हूं खा लेती हूं बारा बज़े से पहले क्योंकि कल तो भाई चलो मिलते अपने नेक्स वीडियो में मतलब कल तो नए तैयारी के साथ नए चीजो के साथ चलो बाई